हमारे चारों ओर सर्वत्र बल का अस्तित्व होता है। जब हम कुछ धकेलते हैं या खींचते हैं, उसे बल कहते हैं। बल का काम गति देना है। उसी प्रकार बल चलती चीजों को रोक भी सकता है। आज आपने कितनी बार बल का प्रयोग किया? बल से ही खींचना, झुकाना, घुमाना, ये सारी क्रियाएँ आसान हुई हैं। कुछ बल बड़े तो कुछ छोटे रूप के होते हैं। क्या आज आपने बहुत काम किया है? हम जिस तरह से गणित अथवा भाषा का गृहपाठ नामक शब्द का उपयोग करते हैं, वैज्ञानिक उसी अर्थ में कार्य शब्द का उपयोग नहीं करते हैं। विज्ञान की भाषा में कार्य यह शब्द किसी वस्तु को खास दूरी तक ले जाने के लिए उस वस्तु पर लगाए बल के संदर्भ में इस्तेमाल करते हैं। किसी वस्तु को जगह से हिलाने के लिए खींचना या धकेलना जैसी क्रियाओं के लिए बल आवश्यक होता है। इस बल को कार्य कहते हैं। राज पुस्तक पढ़ रहा है। पढ़ने के बाद वो किताब अलमारी पर रखता है। उसने किताब पर कार्य किया है। यदि किताब सबसे ऊपर रखी जाए तो उसके द्वारा किताब पर अधिक कार्य किया है। इस समय उसे अधिक बल तथा प्रयास करने की आवश्यकता है। ज्यादा दूरी के लिए अधिक बल का उपयोग करना पड़ता है। अपने आसपास देखिए, अनेक वस्तुएँ आपको चल स्वरूप में दिखेंगी। किसी वस्तु में हलचल क्यों होती है? कोई नौका प्रवाह की दिशा में क्यों बहती है? पत्ते क्यों उड़ते हैं? विमान जमीन से किस कारण उड़ पाता है? आप किताब के पन्ने को क्यों पलट सकते हैं? वस्तुएँ ऊर्जा के कारण हिलती हैं। हम वस्तुओं को हिलाने की क्षमता को ही ऊर्जा कह सकते हैं, या फिर कार्य करने की क्षमता ही ऊर्जा है। ऊर्जा पदार्थ से भिन्न होती है। द्रव्य में या पदार्थ में वस्तुमान होता है। यह वस्तुमान जगह भर देते हैं। ऊर्जा में वस्तुमान नहीं होता। ऊर्जा जगह घेरती नहीं है। विज्ञान और अभियांत्रिकी में ऊर्जा नामक संकल्पना बहुत महत्वपूर्ण होती है। मोटर के लिए पेट्रोल, रसोई के लिए एलपीजी, प्रकाश के लिए विद्युत और मानव के लिए अन्न ही ऊर्जा है, ऐसा विचार हम करते हैं। वैसे ये कल्पनाएँ सचमुच ही ऊर्जा नहीं है। इससे हम इतना ही समझ पाते हैं कि क्रिया करने के लिए ऊर्जा आवश्यक है और ईंधन हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं और इसी ईंधन के कारण हमें ऊर्जा मिलती है। इस पवन चक्की में हवा पवन चक्कियों के पांतों पर कार्य करती है।
जिस कारण ब्लेड और विद्युत जनित्र का रोटर घूमता है। पवन चक्की में ऊर्जा विद्युत रूप से स्थानांतरित की जाती है। हम कार्य करते हैं, उस हर वस्तु में ऊर्जा समाहित रहती है। हम ऊर्जा के विशाल समुद्र में रहते हैं। ऊर्जा के कारण कार्य होता रहता है। इस चित्र में दिए गए विविध प्रकार के ऊर्जा के उदाहरण आप पहचानिए। ऊर्जा के विविध प्रकार होते हैं। कुछ प्रकारों का हम हमारे इंद्रियों के माध्यम से अनुभव कर सकते हैं। प्रकाश नामक ऊर्जा का हम देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ध्वनि से हम सुनते हैं। जब गुनगुने दूध के गिलास को हम स्पर्श करते हैं तो हमें उष्णता रूपी ऊर्जा महसूस होती है। हलचल और विद्युत हमेशा इस्तेमाल करने वाली ऊर्जा के प्रकार है। कभी-कभी खींचे या ताने हुए रबर बैंड तथा पेड़ों से गिरने वाले पत्तों में भी ऊर्जा होती है। हम कहते हैं कि वस्तुओं की हलचल होने से पहले उनमें स्थितिज ऊर्जा रहती है। यह रासायनिक ऊर्जा के रूप में पेट्रोल, कोयला, अन्न आदि में होती है। अनेक प्रकार के खाद्य पदार्थों में विविध मात्रा में ऊर्जा रहती है, लेकिन अन्न पदार्थों में ऊर्जा कहाँ से आती है? दूध में ऊर्जा गाय से आती है। गाय को घास खाकर ऊर्जा मिलती है। घास यह एक ऐसी वनस्पति है जिसमें बहुत खनिज होते हैं। पौधे मिट्टी से खनिज लेते हैं। वनस्पति ऊर्जा प्राप्त करने के लिए अन्न नहीं खाती है। वे सूरज से प्रकाश रूपी ऊर्जा लेते हैं और उस ऊर्जा को अपने आप में रासायनिक ऊर्जा के रूप में संग्रहित करते हैं। ऊर्जा निर्माण की इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। सारांश, हमने कार्य और ऊर्जा नामक संकल्पनाओं पर चर्चा की। वस्तुएँ ऊर्जा के कारण हलचल करती हैं। हम कह सकते हैं कि ऊर्जा यानी वस्तुएँ हिलाने की क्षमता तथा कार्य करने की क्षमता तथा सामर्थ्य। जब हम किसी वस्तु को ढकेलने के लिए अथवा खींचने के लिए बल इस्तेमाल करते हैं, तब हम कार्य करते हैं।